क्वेश्चन नंबर 14 में, in the circuit shown below the key is pressed at t equal to 0, which of the following statements is are true. ये वाली की को हम क्लोज कर रहे हैं टी इक्वल टू 0 पे, तो हमें इसमें वोल्ट मीटर का रीडिंग बताना है। Just after key pressed, long time after key pressed, volt meter will display 0 volt at what time, current in the ammeter will become 1 by after what time, and current in the ammeter is 0 after a long time. Basically circuit पूरा सॉल्व करना है। देखो इस सर्किट में सबसे इंपॉर्टेंट बात, हमें उसने ये नहीं बताया कि ये जो वोल्ट मीटर है इसका क्या रेजिस्टेंस है, और ऐसी कंडीशन में हम इसको आइडियल वोल्ट मीटर लेके चलेंगे। तो देखो आइडियल वोल्ट मीटर की खास बात ये होती है कि इसका रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है, और इनफाइनाइट रेजिस्टेंस होने की वजह से इस ब्रांच में कभी भी कोई भी करंट का फ्लो नहीं लेंगे इन आइडियल सिचुएशन। तो हम क्या करते हैं, हम लोग इस पॉइंट को नाम दे देते हैं, ये पॉइंट हो गया ए, ये पॉइंट हो गया बी, ठीक है। और जो वोल्ट मीटर की रीडिंग है, वोल्ट मीटर रीडिंग, ये हमेशा V A minus V B के इक्वल होगी। और इस वोल्ट मीटर को इस सर्किट से हटा देते हैं, क्योंकि इस वोल्ट मीटर की वजह से ये सर्किट बहुत डिफिकल्ट दिख रहा है। तो अगर आप इस वोल्ट मीटर को यहाँ से हटा दो, रिमूव कर दो, और सिंपली ये ध्यान रखो कि हमें V A minus V B की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो एक आरसी सर्किट ये ऊपर वाली ब्रांच में है और एक आरसी सर्किट ये नीचे वाली ब्रांच में है, जो डायरेक्टली इस बैटरी से कनेक्टेड है, ऐसे समझो। तो एक तरह से ये दो आरसी सर्किट पैरेलल में है। मैं इसको जरा रीड्रॉ कर रहा हूं, देख लीजिए आप। ये ऊपर वाली ब्रांच का कैपेसिटर रेजिस्टेंस, ठीक है, और इसी तरह से नीचे वाली ब्रांच में रेजिस्टेंस कैपेसिटर, ये इसका रेजिस्टेंस हो गया, ये इसका रेजिस्टेंस हो गया, और बैटरी पे ये दोनों कनेक्टेड हैं सीधे सीधे। बैटरी दिया हुआ है 5 वोल्ट, बीच में जो है वो एक एमीटर भी कनेक्टेड है करंट मेजर करने के लिए। अब ये वैल्यू दी हुई है 40 माइक्रोफैरेड, ये दिया हुआ है 25 किलो ओम, ये दिया हुआ है 20 माइक्रोफैरेड, और ये दिया हुआ है 50 किलो ओम। खास बात ये भी है इस सर्किट में, ऊपर वाले सर्किट का टाइम कांस्टेंट यानी आर इंटू सी और नीचे वाले सर्किट का आर इंटू सी वो सेम है। सेम नहीं भी होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब तुम्हें ये समझना है कि ये दो आरसी सर्किट पैरेलल में नहीं है, बल्कि ये दोनों आरसी सर्किट 5 वोल्ट से कनेक्टेड है। तो इन दोनों में जो भी करंट या चार्ज फ्लो कर रहा होगा वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होगा। तो मान लेते हैं कि नीचे वाली ब्रांच में I one Q one है, ऊपर वाली ब्रांच में आई टू क्यू टू है। तो नीचे वाली ब्रांच में जो क्यू वन होगा वो इसके ऊपर आ जाएगा और ऊपर वाली ब्रांच में जो क्यू टू होगा वो इसके ऊपर आ जाएगा। तो हम इसको 5 वोल्ट के हिसाब से डायरेक्टली लिख सकते हैं। आरसी सर्किट का हमारे पास फॉर्मूला है, देखिए ध्यान से। तो Q one की वैल्यू लिखेंगे, Q1 की वैल्यू हो जाएगी सी ई, सी की जगह होगा ट्वेंटी और ई की जगह होगा फाइव। देखना ध्यान से, C E bracket one minus E to the power, इनका टाउ निकाल के रख लेते हैं। टाउ की वैल्यू होगी आर इंटू सी, तो ये थाउजेंड आ रहा है मिली सेकेंड, जिसको हम लोग वन सेकेंड लिख सकते हैं। तो e to the power minus T बचेगा सिंपली। I one की वैल्यू लिखेंगे तो ये बनेगा ई अपॉन are, ये वैल्यू आएगी माइक्रो कूलम में। तो ई अपॉन are, are की वैल्यू है इसमें fifty into e to the power minus T, और ये आएगी मिली एम्पियर में, क्योंकि रेजिस्टेंस जो है वो हमने रेजिस्टेंस हम लोगों ने किलो ओम में लिया है। इसी तरह से क्यू टू निकालेंगे तो क्यू टू की वैल्यू होगी forty into five bracket one minus e to the power minus T microcoulomb में, और आई टू की वैल्यू लिखेंगे तो ये होगा E upon R E to the power minus T by R C, ये मिली एम्पियर में है। तो हमें हर एक ब्रांच से करंट, हर एक ब्रांच का चार्ज टाइम के रिस्पेक्ट में पता चल गया, अब हम कुछ भी निकाल सकते हैं। अब ध्यान से देखो, ये वाला जो पॉइंट है ये पॉइंट ए है और ये वाला पॉइंट है पॉइंट बी है। तो अब अगर हम V A minus V B निकालें तो इसका मतलब है ए से चल के बी तक जाना है, तो हम ए से चल के बी तक इस रास्ते से चलते हैं। देखिए ध्यान से, तो इधर से चलेंगे तो इसको लिखेंगे minus fifty I one and plus Q two by forty. तो देखिए ध्यान से, माइनस फिफ्टी I one, तो माइनस फिफ्टी I one लिखेंगे तो ये आएगा minus five e to the power minus T, और Q two by forty, Q two by forty अगर करेंगे तो ये आएगा five bracket one minus e to the power minus T. देखिए अब इसकी value at t equal to zero, तो at t equal to zero ध्यान से देखो V A minus V B क्या हो जाएगा। At t equal to zero अगर आप लिखोगे तो ये बनेगा minus five plus five minus five, तो ये वैल्यू आ रही है माइनस फाइव वोल्ट। ठीक है, और टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे ई पावर जीरो हो जाएगा, ई पावर माइनस टी, तो ये बनेगा प्लस फाइव। तो इसका मतलब ऑप्शन ए तो करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद वोल्ट मीटर की जो रीडिंग है वो जीरो कब होगी, तो जीरो के लिए हम लोग ये बोलेंगे minus five e to the power minus T plus five minus five e to the power minus T equal to zero. तो यहाँ से देखो आपको मिलेगा e to the power minus T is equal to one by two, तो यहाँ से टी की वैल्यू आ जाएगी एल एन टू, यानी एल एन टू सेकेंड्स पे वोल्ट मीटर का रीडिंग जीरो होगा, तो ऑप्शन बी भी करेक्ट है। ठीक है, एमीटर रीडिंग, एमीटर रीडिंग का मतलब हुआ I one plus I two, तो जरा I one plus I two की वैल्यू निकालें, तो I one plus I two की वैल्यू आएगी one by ten e to the power minus T plus one by five e to the power minus T. तो इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग three by ten e to the power minus T. तो कह रहा है कि it becomes one upon E after one second. तो सही बात है कि t इक्वल टू ज़ीरो पे, t इक्वल टू ज़ीरो पे करंट की वैल्यू है थ्री बाई टेन, और t equal to one second पे करंट की वैल्यू है three upon ten times E। तो ये वन अपॉन ई टाइम्स हो जा रही है ना, सीधे सीधे one upon E times I, तो ऑप्शन सी भी करेक्ट है। और कह रहा है कि after a long time current become zero, तो देखो आफ्टर ए लॉन्ग टाइम ये दोनों फंक्शन जीरो हो जाएंगे, क्योंकि e to the power minus t है ना, तो इन्फिनिटी टाइम पे जीरो हो जाएगा, तो ऑप्शन डी भी हमारा करेक्ट आ जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा बस इसमें ये है कि इसमें बीच में वोल्ट मीटर जोड़ने से ऐसा लगता है कि ये सर्किट कोई कॉम्प्लिकेटेड सर्किट है, बट आप वोल्ट मीटर हटा दो, सीधे सीधे V A minus V B की वैल्यू निकालो, तो ये दो आरसी सर्किट हैं जो सेम बैटरी से कनेक्टेड है, ठीक है ना। तो दोनों में करंट और चार्ज एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होगा, क्योंकि दोनों के अक्रॉस वोल्टेज हमेशा फाइव वोल्ट मेंटेन्ड है।